वो जो प्रोडक्ट खरीद रहे हैं वो उनकी आवश्यकता को पूरा कर रहा है कि नहीं कर रहा है। पॉलिसी ये कह के बेची जाती है कि अपफ्रंट हम आपको लोन दिला देंगे किसी और कंपनी से और आपको उस लोन को चुकता ईएमआई नहीं पेमेंट करना है, ये जो पॉलिसी का प्रीमियम है ये आप भरते रहिए और ये पॉलिसी में जो मेच्योरिटी आएगी वो उस कंपनी को चली जाएगी, आपको नहीं मिलेगी। housingloan लेते समय जो इंश्योरेंस दिया जाता है उसमें कई कस्टमर्स को ये नहीं बताया जाता है, क्योंकि ये प्रोडक्ट नॉन लाइफ सेगमेंट से, जनरल इंश्योरेंस सेगमेंट से आता है, तो ये नहीं बताया जाता है कि ये नेचुरल डेथ कवर नहीं करता है। आपको फर्स्ट हार्ट अटैक आने के बाद 90 दिन, 30 दिन, 60 दिन, अलग अलग ड्यूरेशन है, इतने दिन जिंदा रहना है। अगर किसी व्यक्ति को पहला हार्ट अटैक आके और उसकी तुरंत मृत्यु हो जाती तो ये कहाँ पे नपवाने के लिए वो जाएगा, एक सीवियरिटी कितनी थी उसकी।
क्या आपके मन में कभी ऐसा ख्याल आता है, क्या आपके मन में कभी ऐसी सोच आती है कि बड़ी-बड़ी कंपनी के जो सीईओज हैं वो क्या सोचते हैं, वो किस प्रकार से सोचते हैं, किस प्रकार के विचार उनके मन में आते हैं? चलिए, अगर आता भी होगा तो उसका कोई मतलब नहीं है, क्योंकि ज़्यादातर हमें अपॉर्चुनिटी नहीं मिलती है बड़ी-बड़ी कंपनी के सीईओ से मिलने की और उनके मन की बातों को जानने की। लेकिन हाँ, एक बात सच है कि अगर हमें यह पता चले कि बड़ी-बड़ी कंपनी के सीईओज जो बहुत ही मैच्योर्ड होते हैं वो क्या सोचते हैं, किस प्रकार से सोचते हैं, तो ये हमारी सोच के लिए बहुत ज्यादा फायदेमंद हो सकता है। ऐसे में अगर हमें पता चले तो हम अपनी सोच को उनकी सोच के you know के साथ मैच करने की कोशिश तो कर सकते हैं। तो चलिए, इसलिए अब मैं आपको मिलाने जा रहा हूं एक, एक बहुत ही बड़ी कंपनी के Ex-CEO से। तो चलिए मिलते हैं मिस्टर Vinay Sah जी से, जो कि, जो कि LIC Housing Finance इस कंपनी के Ex-CEO हैं। उनसे मिलते हैं और उनके मन में क्या विचार चल रहे हैं, क्या सोचते हैं, उसके बारे में जानकारी लेते हैं। विनय जी, मैं आपका BITV में सीईओ के मन की बात इस प्रोग्राम में बहुत बहुत स्वागत करता हूं। विनय जी नमस्कार। नमस्कार Vinay Sah जी।
नमस्कार रंजीत जी, बहुत बहुत धन्यवाद।
नमस्कार, नमस्कार, Welcome, welcome, welcome. तो सर, जैसा कि मैं बता रहा था कि ये बहुत कम ऐसी अपॉर्चुनिटी मिलती है कि किसी कंपनी के सीईओ से या Ex-CEO से मिलने का मौका मिले और वो किस प्रकार से सोचते हैं ये जानकारी हमें मिले, और ये अपॉर्चुनिटी मिली है। तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा कि आज की तारीख में या इन कुछ दिनों में आपके मन में क्या विचार चल रहे हैं, हो सकता है वो कस्टमर को लेके हो या सिस्टम को लेकर हो, जिसको भी लेकर हो, तो क्या आपके मन के विचार हैं जो आप जनता तक पहुंचाना चाहते हैं, वो हमें बताइए। विनय जी।
देखिए, मन में विचार की जहां तक आप बात करते हैं, आपने अभी बताया कि मैं LIC housing finance का एक एम डी सी ई ओ रहा हूं, तो उससे ही रिलेटेड पहली चीज जो मैं कहूंगा कि मैंने देखा है कि हिंदुस्तान में housing finance का मार्केट जो है वो काफ़ी अच्छे तरीके से काफ़ी एक अपस्विंग में है और उसमें housing finance, LIC housing finance की जैसे मैं थोड़ी सी बात करूं तो वो कंपनी जो है वो अपने रिटेल लोन के लिए बहुत जानी जाती है। रिटेल लोन से मेरा मतलब है कि इंडिविजुअल लोगों को लोन देने में। वहां मैंने जो इंश्योरेंस से लिंक्ड चीज में देखा है तो ये देखा है कि इन, जब कस्टमर्स housingloan लेते हैं तो कहीं ना कहीं से उनको एक इंश्योरेंस की पॉलिसी भी कई कंपनियां देती। LIC housing finance ने तो लगभग 2018-19 में एक नया प्रोडक्ट ही निकाला था जो कि इंश्योरेंस से लिंक्ड था। कुछ प्रोडक्ट्स जो मार्केट में इस समय हैं जो कि विशेषकर जनरल इंश्योरेंस के डोमेन में हैं, तो वो मैं कहना चाहूंगा कि वो कहीं ना कहीं housingloan कस्टमर्स की उम्मीद पे खरे नहीं उतरते हैं, इन द सेंस कि वो उसकी जो लोन लेने की आवश्यकता है उसको पूरा नहीं करते। उदाहरण के तौर पे housingloan लेते समय जो इंश्योरेंस दिया जाता है उसमें कई कस्टमर्स को ये नहीं बताया जाता है, क्योंकि ये प्रोडक्ट नॉन लाइफ सेगमेंट से, जनरल इंश्योरेंस सेगमेंट से आता है, तो ये नहीं बताया जाता है कि ये नेचुरल डेथ कवर नहीं करता है। उसको छोड़ के ये प्रोडक्ट बहुत सारी चीजें कवर करता है। तो इस टाइप की जो चीजें हैं, मैं ये नहीं कहूंगा कि प्रोडक्ट गलत है, लेकिन वो प्रोडक्ट कस्टमर की आवश्यकता को पूरा नहीं करता है। तो मैं ये चाहूंगा कि कस्टमर जो है वो पूरी अपनी जानकारी लेते हुए और जो भी प्रोडक्ट वो ले रहा है वो उसकी आवश्यकताओं को पूरा कर रहा है कि नहीं कर रहा है, ये अवश्य ध्यान रखें। इसी के साथ साथ ये तो मैंने केवल housingloan से रिलेटेड प्रोडक्ट की या उससे रिलेटेड कस्टमर की बात की, उससे साथ साथ मैं ये भी कहना चाहूंगा, जो मेरे मन में कई बार विचार आता है कि जो हमारे कस्टमर्स हैं आजकल,
विनय जी, मैं विनय जी मैं थोड़ा सा आपको रोकना चाहूंगा क्योंकि बात मुझे थोड़ी सी कहीं समझ में नहीं आई। आपने ये बोला कि जो housingloan लिया जाता है उसके साथ में उनको जो इंश्योरेंस दिया जाता है वो लाइफ इंश्योरेंस नेचुरल डेथ से रिलेटेड नहीं होता है, ऐसा आपने कहा?
हाँ, वो जो
नहीं, लेकिन लाइफ इंश्योरेंस तो उसमें तो लाइफ इंश्योरेंस कवर ही होता है विनय जी, नहीं?
नहीं, उसमें देखिए जो इंश्योरेंस, वही मैं कह रहा था कि वो इंश्योरेंस जो प्रोडक्ट है ज्यादातर जो housingloan के साथ दिया जाता है वो जनरल इंश्योरेंस या नॉन लाइफ सेक्टर की जो कंपनियां हैं उनके द्वारा डिजाइंड प्रोडक्ट है, जो कि नेचुरल डेथ नहीं कवर करता।
अच्छा,
वो कई चीजें कवर करता है, उदाहरण के तौर पे जैसे एक्सीडेंटल डेथ कवर करता है, क्रिटिकल इलनेसेस तीन या चार या कुछ प्रोडक्ट्स में अधिक छह सात वो भी कवर करता है।
ओके।
फिर फ्लड, फायर, इस तरह के जो घर से रिलेटेड रिस्क रहते हैं वो सब कवर करता है, लेकिन नेचुरल डेथ नहीं कवर करता है।
अच्छा।
और उसमें एक आपने जब पूछ ही लिया है डिटेल में, तो मैं ये भी कहना चाहूंगा जो क्रिटिकल इलनेसेस कवर करता है उसमें फाइन प्रिंट में बहुत सारी कंडीशंस लगी रहती है।
अच्छा। अच्छा, ओके।
फर्स्ट जैसे वो आप मोटा मोटा पढ़ेंगे तो उसमें यह है कि फर्स्ट हार्ट अटैक कवर्ड है,
हम्म।
लेकिन उसमें ये आगे जाते हैं तो कुछ प्रोडक्ट में ये लिखा है कि आपको फर्स्ट हार्ट अटैक आने के बाद नब्बे दिन, तीस दिन, साठ दिन, अलग अलग ड्यूरेशन है, इतने दिन जिंदा रहना है तो आपको क्लेम मिलेगा।
अच्छा, ओके।
अगर आपकी मृत्यु उस दौरान हो जाती है तो आपको क्लेम नहीं मिलेगा।
अच्छा।
तो ये सब फाइन प्रिंट्स में दिया रहता है।
ओके। ओके।
दूसरा जो फर्स्ट हार्ट अटैक आपको दिया मिल, आप कवर्ड है आपका क्रिटिकल इलनेस के तहत, तो उसमें भी ये दिया रहता है कि उस हार्ट अटैक की, मुझे मेडिकल टर्म्स में उतना नहीं पता है, लेकिन मेडिकल ये दिया रहता है कि इस इंटेंसिटी का होगा तो आपको मिलेगा, सीवियरिटी वर्ड यूज होता है उसमें।
अच्छा। हम्म हम्म।
अब आप मुझे ये बताइए कि अगर किसी व्यक्ति को पहला हार्ट अटैक आके और उसकी तुरंत मृत्यु हो जाती तो ये कहाँ पे नपवाने के लिए वो जाएगा, एक सीवियरिटी कितनी थी उसकी।
हम्म। Correct, correct.
तो वो मेरा ये कहना है कि इसमें जिस इंटेंशन से वो पॉलिसी धारक ये पॉलिसी लेता है तो उसको ये जानकारी होनी चाहिए कि इसमें क्या चीज कवर्ड है और क्या चीज नहीं कवर्ड है।
हम्म। करेक्ट।
लेकिन housingloan ले, लेते समय वो संभवतः जल्दी जल्दी में ये सारी चीजें ले लेता है, प्रपोजल फॉर्म साइन कर लेता है, तो उसकी आवश्यकता पूरी नहीं होती है। जी
तो तो विनय जी, ये मैसेज आप किसको देना चाहते हैं, जो कंपनी
मैं ये देना चाहता हूँ कस्टमर्स को भी और एजेंट्स को भी देना चाहता हूँ कि वो सही किस्म के प्रोडक्ट जो है समझाने के बाद कस्टमर्स को दे, और कस्टमर्स को भी इतनी जागरूकता स्वयं रखनी चाहिए कि वो जो प्रोडक्ट खरीद रहे हैं वो उनकी आवश्यकता को पूरा कर रहा है कि नहीं कर रहा है।
कस्टमर? ओके, ओके। Okay, okay.
दूसरी बात मैं ये कहना चाहूंगा, और विशेषकर कस्टमर्स के लिए है वो अलग बात है, लेकिन कहीं ना कहीं हमारे intermediary agent, brokers, bank assurance के साथ ही ये तीनों ही उसके लिए रिस्पॉन्सिबल है और उनको भी इस चीज का ध्यान रखना चाहिए। स्पेशली हमने देखा है कि कई हमारे जो अनप्रोफेशनल वर्ड शब्द को मैं इस्तेमाल करना चाहूंगा, क्योंकि प्रोफेशनल एजेंट्स इस तरह का काम नहीं करते हैं, लेकिन अनप्रोफेशनल एजेंट्स कुछ हैं, कुछ अनप्रोफेशनल ब्रोकर्स हैं, और बैंक एश्योरेंस में भी हमने देखा है कि कुछ पार्टनर बैंक्स भी में जो अधिकृत व्यक्ति रहते हैं वो संभवतः उनको पूर्ण, पूरी जानकारी नहीं रहती, और उसके वजह से कस्टमर्स को कई, कई बार मिस सेलिंग होती है, कस्टमर्स को कई बार फ्रॉड का सामना करना पड़ता है। और उदाहरण के तौर पे लोन, आपको पॉलिसी में लोन मिलेगा,
हम्म।
इस तरह के के कुछ तरह पॉलिसी में लोन मिलेगा ये तो ठीक है, हर पॉलिसी में कुछ पॉलिसी में कंडीशंस रहती हैं जिसके तहत लोन मिलेगा, लेकिन पॉलिसी ये कह के बेची जाती है कि अपफ्रंट हम आपको लोन दिला देंगे किसी और कंपनी से और आपको उस लोन को चुकता ईएमआई नहीं पेमेंट करना है, ये जो पॉलिसी का प्रीमियम है ये आप भरते रहिए और ये पॉलिसी में जो मेच्योरिटी आएगी वो उस कंपनी को चली जाएगी, आपको नहीं मिलेगी।
हम्म।
जबकि इस तरह की पॉलिसी आज मार्केट में किसी भी कंपनी के पास नहीं है। तो ये मिस सेलिंग वाली चीजें जो हो जाती हैं ये कस्टमर्स को भी रखना चाहिए। और इसमें कहीं ना कहीं मार्केट में जब मिस सेलिंग होती है, किसी भी कारण से मिस सेलिंग हो, तो उसमें एक इंश्योरेंस के प्रति अविश्वास जागृत होता है और दूसरा इंटरमीडिएरी के प्रति जो एजेंट है या है उसके प्रति भी एक जनरल एक क्लास में। तो मैं ये चाहता हूं कि जो हमारे प्रोफेशनल एजेंट्स हैं वो भी इस चीज का ध्यान रखें कि मार्केट में उनके द्वारा जो सेलिंग की जा रही है वो प्रॉपर सेलिंग है, उसमें कस्टमर को पूरी जानकारी दी जाए, कस-, फॉर्म कस्टमर से भरवाया जाए, कस्टमर की जो जानकारी फॉर्म में दी गई है ये पूर-, पूरी तरह से दी जाए, अच्छी तरह से दी जाए, कस्टमर की फाइनेंशियल जानकारी अच्छी तरह से दी जाए, हेल्थ से रिलेटेड जानकारी ठीक ठाक दी जाए। तो मैं ये चाहूंगा कि इससे किससे कि कस्टमर को आगे आने में पॉलिसी में मैच्योरिटी के टाइम में किसी भी क्लेम के, डेथ क्लेम के टाइम में कोई प्रॉब्लम ना हो, उसके नॉमिनीज को ना हो डेथ क्लेम के टाइम में, और स्वयं जब बोले मैच्योरिटी टाइम में अगर, तो उसको कोई प्रॉब्लम ना हो। तो ये मैसेज मैं एक बहुत क्लियर तरीके से देना चाहूंगा।
तो ये जो दूसरा आपने मैसेज दिया, पहला मैसेज तो ठीक था कि इंश्योरेंस पॉलिसी के साथ में जो इंश्योरेंस मिलता है वो जनरल इंश्योरेंस कंपनी से होता है जिसके अंदर नेचुरल डेथ नहीं होता है। दूसरा जो पॉइंट आपने बताया वो अलग पॉइंट था कि इंश्योरेंस पॉलिसीज कुछ इस प्रकार से बेची जाती है जो कि एक फ्रॉड कैंपेन चल रहा है, मुझे ऐसा लगता है। इंश्योरेंस पॉलिसीज इस ऐसे बोल के बेची जाती है कि आप इसका प्रीमियम भर दीजिए, लोन के तौर पे दी जाती है। जरा क्लियर करेंगे Vinay Sah जी, क्या था एक्चुअली, वो इंपॉर्टेंट चीज है एक्चुअली।
उसमें देखिए जो भावी पॉलिसी धारक रहते हैं उनको ये बोला जाता है कि हमको, हम आपको अपफ्रंट जिस दिन आप पॉलिसी ले रहे हैं उसके पंद्रह दिन बाद, एक महीने बाद, दो महीने बाद, उदाहरण के तौर पे कि हम आपको पंद्रह लाख रुपए का लोन भी दे देंगे।
मतलब पॉलिसी ले लीजिए, प्रीमियम भर दीजिए, फिर आपको लोन दे देंगे।
हाँ, नहीं नहीं, लोन आपको हम किसी दूसरी संस्था से दिला देंगे,
ओके, पॉलिसी पहले ले लीजिए।
पॉलिसी आप ले लीजिए और आप फिर पॉलिसी का प्रीमियम भरते रहिए, आपको लोन का ईएमआई वगैरह भरने की कोई आवश्यकता नहीं है। ये जब पॉलिसी मैच्योर करेगी तो वो मैच्योरिटी अमाउंट जो है जिस कंपनी ने आपको लोन दिया है उसको चला जाएगा, आपको कुछ नहीं मिलेगा। इस तरह की चीजों से बेची है, जबकि इस तरह की कोई नहीं। पॉलिसी धारक को यह भी समझना चाहिए कि पॉलिसी में जो कंडीशंस पॉलिसी बॉन्ड में मेंशन्ड है वही कंडीशन के तहत उसको बेनिफिट अगर मेंशन्ड है तो मिलेगा, नहीं मेंशन्ड है तो नहीं मिलेगा।
करेक्ट। बहुत बढ़िया, बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट को आपने जो है वो सामने रखा है, क्योंकि जिस प्रकार से ये वर्डिंग्स रखे जा रहे हैं, कोई भी इस बात पे यकीन कर लेगा कि ये कुछ जेन्युइन पॉलिसी ही है। जो वर्डिंग्स जिस प्रकार से रखे जा रहे हैं, कोई भी यकीन कर लेगा कि ये ये पॉलिसी ले लेनी चाहिए हमें। सो, आपने बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ों को सामने रखा है विनय जी, और पहली बात जी जो पहली बात भी जो आपने बताई वो तो बहुत बड़ी आई ओपनर थी, दूसरी बात भी बहुत बड़ी आई ओपनर है, और जो भी हमारे दर्शक हैं उन्हें इन बातों को अपने ध्यान में रखकर आगे चलकर जो भी स्टेप लेते हैं, इंश्योरेंस पॉलिसी लेते हैं या housingloan लेते हैं, इन चीज़ों को ज़रूर ध्यान में रखना चाहिए। विनय जी, आई थिंक बहुत बहुत धन्यवाद, आपने बहुत ही इंपॉर्टेंट मुद्दे को इस मन की बात में उठाया आपने। बहुत बहुत धन्यवाद Vinay ji,
Thank you very much, thank you, आपका भी बहुत बहुत।
बहुत बहुत धन्यवाद।
BITV Channel पर आपका स्वागत है। BITV YouTube channel पर सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन दबाएं।